महाराश्टो का सत्ता संगर्श का मामलाग सुप्रिम कोर्ट तक जा चुका इसके बाद शीम सिना के उद्धव ठाकरे समुहाने माम की है कि एक राशेंदे समुह के 16 विधायोकुं को सुप्रिम कोर्ट में अयोग्यों भूशित किया जा जा जहां सुलवाई चल रही है वद् शीम से ना उटव ठाकरे के नेता और पुर्व सांसर चंद्रकान खेरे ने बड़ा दुमाखा किया है उनकी इस बयान से राजनिती में एक नया भूकम आ चुका है चंद्रकान खेरे ने दावा किया है कि भाज़प के नेता और उपमुक्यो मंद्री देवेंद्र पड़नविस ने कॉंग्रेस के 22 विदायकों को इस सरकार को गिराने के लिए तया रखा है चंद्रकान खेरे के इस बयान से राजनिती का महल और भी गर्म होने की संभावना है बले ही चंद्रकान खेरे ने बयान दिया है कि कॉंग्रेस विदायक पड़नविस के संपत में है लेकिन अकसर चर्चा थी कि कॉंग्रेस विदायक पहले भी अलग हो जाएंगे शिवसे नमें बगावत के बाद तकाली मुख्यमंत्री उद्दव ठाकरे ने इस्तिफा दे दिया और महाविकास आपड़ी सरकार गिर दे खेरेन ने एक बार फिर बताया है कि कॉंग्रेस विदाया फर्मविस के साथ जाने की संभा होना है अभी इस विदान पर कौन से नहीं प्रतिक लिया आएंगी राज़िती में कौन सा नया मोड़ाएगा ये जानी की लिए बने रही है ये एन देपर के साथ